खुशखबरी है आज आप लोगों के लिए जिसका इंतजारा बहुत लंबे समय से कर रहे थे वो लॉंच हो चुका है कॉंपडिशन कमिनेटी का ओडियो कोर्स 36 गड़ के सभी प्रतियोगी परिक्षा की तैयारी आप इस ओडियो कोर्स के माध्यम से कर सकते हैं इस ओडियो कोर्स के प्रति जो मेरा व्यक्तिगत अनुभव है वो यह कहता है कि अगर आप डिप्टी कलेक्टर बनना चाहते हैं अगर आप 36 गड़ के किसी प्रतियोगी परिक्षा को पास करना चाहते हैं तो बिलकुल कर सकते हैं रिसोर्स के ही कमी थी ना संसादनों के ही कमी थी ना हम आपको उपलब करवा रहें लाखों रुपिया या कोई वोटी रखम खर्च करने की जरुवत नहीं है एक ऐसी कीमत जो कोई भी एफॉर्ड कर सकता है अगर आप यहां देखोगे ओडियो लेक्चर के साथ आपको कॉम्पैटिशन कम्यूनिटी की सभी किताबों के पीडिएफ सिर्फ 1450 रुपय में मिल रहे हैं एक subject कि अगर आप audio lecture यहाँ पर देखोगे तो मातर आपको 100 रुपे में मिल रहे हैं तो आप संसाधनों की फिकर और resources की फिकर छोड़ दो अगर आप में है कि आपको deputy collector बनना है अगर आपको 36 गड़ कि किसी प्रत्योगी परिक्षा को पास करना है तो यह audio course आप लोगों के लिए है मेरा सुझाओ है आप इसे purchase कर ही ले इस audio course में और भी बहुत सारे फायदे हैं कैसे आप हमारी quality बहुत अच्छे तरीके से जानते हो जैसे अगर आपने किसी दोस्त को share किया या अगर अपने relatives को share किया इस audio course के बारे में और अगर जब वो purchase करते हैं तो यहाँ पर एक refer पूछा जाएगा वो refer by यहाँ पर अगर वो आपका mobile number डालते हैं और इसे submit करते हैं और आपके refer से वो purchase करते हैं तो आपको competition community के तीन महीने की magazine बिल्कुल मुफ्त मिलेगी तो आपको भी फायदा है आपके दोस्तक भी सही resources पहुँच जाएंगे वो भी तैयारी कर सकता है तो आप इस तरह से इस audio course से जुड़कर बहुत सारे फायदे ले सकते हैं तो फिर ज्यादा सूचिये मत मैं आपको भरोसा दिला रहा हूँ न अधिक जानकारी के लिए विजिट कर ले हमारी वेफ साइट competitioncommunity.com या फिर आप हमें इंदिये के नंबर पर कॉल भी कर सकते हैं नमस्का दोस्तों Competition Community के audio lecture series में आपका स्वागत है और मैं हूँ कुछबू सावू अभी तक हमने जनजातियों को विस्तार पूरवक पढ़ लिया है और आज से हम पढ़ेंगे 36 गड़ की कला एवं संस्कृति को तो कला एवं संस्कृति के अंतरगत कला को दो भागों में भाजित किया गया है पहला तो दृष्य कला और दूसरा रूपंकर कला दृष्य कला के अंतरगत कला का प्रडशन किया जाता है जैसे कि अंवित्य, गीत और नाटिय उसी प्रेकार रूपंकर कला के अंतरगत वे सब ही कलाएं आती है जिनके द्वारा कला भाव को रूप या आकार दिया जाता है मैंने क्या बताया कि द्रिश्य कला के अंतरगत कला का प्रदेशन किया जाता है कला का प्रदेशन रित्ते के द्वारा किया जा सकता है गीत के माधियम से किया जा सकता है नाट के प्रस्तूत करके किया जा सकता है तो उसी प्रकार रूपंकर कला में कला को रूप या आकार दिया जाता है जैसे कि चित्रकला, शिल्पकला और संस्कृति के अंतरकत हम 36 गड़ के विभिनना परवो एवं तिवहारों को पढ़ेंगे तो जैसा कि आप लोग को पता है कि 36 गड़ में जन्जातियां भी निवास करती है और मैदानी छेत्र के लोग भी निवास करते हैं तो जन्जातियों की कला एवं संस्कृति को हम प्रिथक रूप से पढ़ेंगे और 36 गड़ के जो मैदानी छेत्र में प्रचलित हैं कला एवं संस्कृति उन्हें हम प्रिथक रूप से पढ़ेंगे तो पहले हम पढ़ेंगे जन्जातिय कला एवं संस्कृति को इसमें हम जन्जातियों के परव एवं तिवहार को पहले पढ़ेंगे कि 36 गड़ में लगभग एक तिहाई जनसंख्या किसकी है जनजातियों की है ये जनजातियां जो है वो आज भी अपनी संस्कृति को वधिन पर्वों के माध्यम से जीवन्त बनाए हुए हैं संस्कृति को प्रवाहमान बनाने में इनके लोग पर्वों का महत्वपूर्ण इस जातियों के द्वारा कौन सा पर्व मनाया जाता है हम इस प्रकार से देखेंगे क्योंकि जब भी कोशन पूछा जाता है इनसे संबंदित तो यह नहीं पूछा जाता कि यह पर्व जो है वो कब मनाया जाता है वो यह पूछा जाता है कि यह पर्व किस जनजाती के द्वार माह तो के नाम को हम हिंदू कलेंडर में उपीयोग होने वाले माह के नाम से जानने वाले हैं तो पहले हम Hindu calendar के बारे में जान लेते हैं Hindu calendar में अंग्रेजी calendar की तरह 12 माह होते हैं और हर एक माह में 15-15 दिन के 2 पखवाड़े होते हैं इस परकार से एक माह में कितना दिन होता है? 30 दिन होता है अब ये 30 दिन को हम 15-15 दिन में डिवाइट कर रहे हैं तो जो पहला पंद्रहुवा दिन होता है उसमें अमावस्या होता है और जो दूसरा पंद्रहुवा दिन होता है उसमें पुर्णिमा होता है पुर्णिमा के बाद का जो पहला दिन होता है वो माह का पहला दिन होता है और इस समय जो चांद है वो धलता जाता है इस 15 दिन के duration को क्या कहा जाता है कृष्ण पक्ष कहा जाता है फिर क्या आता है 15 दिन में अमावर्सिया और अमावर्सिया के बात का जो पहला दिन होता है वहां से लेकि हम फिर 15 दिन पर calculate करते हैं इस duration को कहा जाता है सुकल पक्ष और इस समय चांद जो है वो प्रकाश में हो लगता है तो इस प्रकार से आपने क्या समझा कि एक माह में 30 दिन होते हैं 15 और 15 दिन के दो पखवाड़े होते हैं पहला जो 15 दिन का डूरेशन होता है उस समय जो चांद होता है वो धलता जाता है 15 दिन अमावस्या होता है और इस 15 दिन के डूरेशन को क्रिश्न पक्ष कहा जाता है अमावस्य के जस्ट बात के पहले दिन से हम दूसरे 15 दिन को कौंट करेंगे तो इस दूरेशन को शुक्लपक्ष करते हैं और इस समय चांद जो है वो प्रकाश में होते जाता है और 15 दिन क्या होता है पुर्णिमा होता है हिंदू कैलेंडर का जो पहला मास होता है वो चैत्र होता है और अंतिम मास होता है फालगुन इस वैदिक मासों के नाम को रासियों के आधार पर रखा गया है सभी माह का अपना अलग-अलग धार्मिक महत्व होता है और अपने अपने तेवहारेवं पर्व होते हैं तो पहले हम इन माहों के नाम जान लेते हैं कि कौन कौन से 12 माह होते हैं, कि सिक्वेंस में हैं और उसके बाद हम फिल जन जातियों के परवियमतेवार को पढ़ना प्रारंब करेंगे तो सबसे पहला माह क्या होता है? चैत्र चैत्र माहा, देखी हम यहाँ पर compare करने वाले हैं कि हिंदी कैलेंडर के हिसाब से यह जो माहों के नाम हैं, वो इंग्लिस कैलेंडर के हिसाब से किस डूरेशन को संबोधित करने वाले हैं तो चैत्र जो है, वो 21 माह से लेकर 20 अपरेल तक का समय होता है बैसाख जो है, वो 21 अपरेल से लेकर 20 मही तक का समय होता है जेस्ट माह जो है वो 21 मई से लेकर 20 जून का समय होता है आसाड 21 जून से लेकर 20 जुलाई सावन 21 जुलाई से लेकर 20 अगस भादो 21 अगस से लेकर 20 सितंबर अस्फिन 21 सितंबर से लेकर 20 अक्टूबर कार्तिक 21 अक्टूबर से लेकर 20 नवंबर अगहन 21 नवंबर से लेकर 20 दिसम्बर, पॉष 21 दिसम्बर से लेकर 20 जनवरी, मांक 21 जनवरी से लेकर 20 फरवरी और फागुन 21 फरवरी से लेकर 20 मार्च और फिर उसके बाद फिर से चैत्र माहा जो है वो प्रारम हो जाता है 21 मार्च से लेकर 20 अपरेल तर तो इस प्रकार से 12 माहों के नाम क्या-क्या हो गए चैत्र, बैसाक, जेस्ट, आसाड, सावन, भादो, भादो को भादरपत भी कहा जाता है अश्वन, कार्टिक, अगहन, पॉश, माग, फागुन तो ये 12 माहों के नाम हैं और अब जब भी हम कुछ भी बताने जा रहे हैं माहों के नाम के बारे में या माहों के बारे में तो हम इसे हिंदू कलेंडर में यूज होने वाले जो भी माह हैं उनके नाम से हम क्या करेंगे जानेंगे इन्हें तो आते हैं जनजाती परवेवं तेवार में ये 36 गर सारगर भी भागे के पेज नमबर 325 में दिया गया है पहले हम उन परवों के बारे में बात करेंगे जो कि लगभग सभी जनजातियों के दवारा मनाया जाता है और फिर हम उन पर्वों के बारे में बात करेंगे जो किसी पर्टिकूलर जनजाती के दुवारा मनाया जाता है तो प्रारा को करते हैं नवा खानी से नवा खानी नाम से ही समझ में आ रहा है नवा अर्था नया और खानी अर्था खाना खाना या फिर कह सकते हैं हम अन तो नए अन की बात की जा रही है इसमें लगभग सभी जनजातियों के द्वारा भादो माह में अमावस्या के बाद शुकल पक्च से लेकर पुर्णी मा तक लगभग 15 दिनों तक जब खेट में नई फसल आई रहती है उसे ग्रहन करने से पहले इस पर्व को मनाया जाता है और इस अवसर पर क्या किया जाता है ये तो जनजाती लोग होते हैं ये लोग अपने ग्राम देवी देवताओं की कुल देवी देवताओं की पूजा करते हैं उन्हें नया अन्न या फिर कह सकते हैं धान अर्पित करते हैं और उसके बाद इस नये अन्न को ये लोग उपयोग में लाते हैं तो इस पर्व को मनाने का मुख्य उदेश्य क्या है? इस पर्व को मनाने का मुख्य उदेश्य है जो भी खेत में आई नई फसल है उसे अर्पित करने से पहले ये अपने ग्राम देवी देवताओं को धन्यवाद अर्पित करते हैं नई फसल के लिए अच्छी फसल के लिए और उन्हें अर्पित करते हैं इस फसल को तो इस प्रकार से नवा खानी पर्व को मनाया जाता है अब हम बात करेंगे गोंचा पर्व की तो गोंचा पर्व जो है वो बस्तर शेत्र में निमास करने माली लगभग सभी जनजातियों के द्वारा मनाया जाता है इस पर्व को अशार सुक्ल दुतिया से लेकर 11 तक लगभग 10 दिनों तक मनाया जाता है अशार सुक्ल दुतिया को ग्रामवासी जगदलपूर में जाकर जगनाच जी, सुबद्रा देवी और भलबद्र जी इन तीनों की मूर्तियों को रत में इस्थापित करते हैं और रत यात्रा निकालते हैं देखी ये जो गोंचा पर्व है इसे हम रत यात्रा भी कह सकते हैं 9 दिनों तक रत यात्रा करने के बाद 10 दिन मूर्ति को मंदिर में पुना इस्थापित किया जाता है इस दौरान ये जो आदिवासी लोग हैं वो विशेश रूप से तुपकिया चलाते हैं तुपकिया क्या है? बस्तर में बंदूग को तुपक कहा जाता है और तुपक शब्द से ही तुपकी बना है बंदूग रूपी के जो तुपकी होता है ये बास से बनाया जाता है और इसमें जो गोली होती है गोली के रूप में पेंगू जो की जंगली लता का फल होता है मटर के दाने के समान ठोस छर्रानूमा फल होता है इसे प्रयोग किया जाता है तो इस प्रकार से बास से बनी तुपकी में पेंगू नामक पल को गोली के रूप में प्रयोग किया जाता है और जगनाद जी को सलामी दी जाती है पहले क्या होता था प्राचीन समय में कि बन्दूग द्वारा सलामी दी जाती थी लेकिन चूकि अब यह पॉसिबल है नहीं तो इसलिए तुपकिया चलाई जाती है तुपकी सलाने की यह जो परंपरा है वो बस्तर की अतरिक्त पूरे भारत में कहीं भी नहीं है बस्तर अंचल में रथ यात्रा का प्रारंब जो है वो काक्तिवश के जो शाशक है पुषोत्तम देव उनके द्वारा प्रारंब की गई थी हुआ गया था राजा पुशोतन देव जब जगनाथ बुरी की यात्रा से वापस आये थे तब उन्हें 16 पहिये वाला रत जो है वो वहां के राजा ने या कैसकते वहां के पुजारी ने इन्हें दिया था उपहार स्वरुप दिया था और उन्हें रत पती की उपाड़ी दी तब से लेकर आज तक बस्तर शेत्र में रत यात्रा निकाली जाती है जो रत यात्रा है वो दो आवसरों पर निकाली जाती है एक तो गोंचा पर्व के आवसर पर तब जगनाथ जी की यात्रा निकाली जाती है और दूसरा बस्तर के दशहरे के आवसर पर तब दंतेश्व हिएaiserी माता की रथ यात्रा न काली जाती है इस पर्व के नामकरन के बारे में मान्यता है कि उडीसा में सवरण्रथं राजा इंद्रग्यून्ञने रथ यात्रा ठारम्ब की थि उनकी पत्नी का नाम था गुंडीमटिचा उडीसामें गुंडीचा कहा जाने वाला ये जो पर्व है इसे ही कलांतर में बस्तर छेत्र में गोंचा कहा गया तो इस प्रकार से इस पर्व को गोंचा पर्व के नाम से जाना जाता है अब हम बात करें के दियारी की दियारी जो है वो बस्तर शेत्र में निवास करने वाली लगभख सभी जनजातियों के द्वारा मनाया जाता है जब पूरे भारत में दिवाली का फेस्टिवल मनाया जाता है तो जनजातियों के द्वारा दियारी परो मनाया जाता है या फिर हम ये कह सकते हैं कि बस्तर अंचल में दिवाली के औसर पर जनजातियों के द्वारा जो पर्व मनाया जाता है उसे क्या कहते हैं हम दियारी कहते हैं या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि ये जनजातियों की दिवाली होती है देखे जिस दिवाली का पर्व मनाया जाता है पूरे भारत में उस particular date पे नहीं मनाया जाता है इसके लिए क्या होता है कि जो गाउ होता है या particular area होता है वहान की पुझारी की अनुमती से ग्राम प्रम्भूखों की एक बैठक बुलाई जाती है और दियारी हितु दिन तै किया जाता है यह जो पर्व होता है यह अन एवं पशु धन से समंदित पर्व होता है जिसे लगाता तीन दिनों तक मनाया जाता है पहले दिन क्या होता है कि जो धान की बालियां होती है या फिर हम यह कह सकते कि जो खड़ी फ़सल की कलिया होती है उनका विवाह किया जाता है नाराइन देउ के साथ चुकि ज़ातियों का मानना है कि जो धान की बालियां होती है वो मालक्ष्मी का स्वरूप होती है इसलिए धान की बालियों के साथ नरायन देव की पूझा की जाती है और इन्हें आगरा किया जाता है कि इनका जो घर है वो हमेशा धन और धान्य से परिपूर्ण हो शाम को चरवाहा के घर जाकर उसे सलफियर पित किया जाता है और गौश आला में बैलो को सन की बनी रस्ती से बांधा जाता है ये पहले दिन करस्म हो गया दूसरे दिन बैलो की पूजा कर उनको खिचरी खिलाया जाता है और तीसरे दिन गोठान की पूजा की जाती है और अंचल में हरेली अमावस्या के आउसर पर या फिर हम यह कह सकते हैं कि सावन अमावस्या के आउसर पर इस पर्व को मनाया जाता है इस आउसर पर पशु आउशदियों की पूजा की जाती है जिसमें विशेश रूप से रसना और शतावरी पौधों की पूजा की जाती है तो हम ये कह सकते हैं कि ये जो अमुस्तिहार का पर्व है वो पशुवों के स्वास्थ से संबंधित है उनके अच्छे स्वास्थ की कामना के लिए उन्हें औशदी खिलाया जाता है इन औśषदियों की पूजा की जाती है तो इस प्रकार से अमुश्तिहार के पर्व को मनाया जाता है है। बाशितिहार लगभर्ष सभी जनजातिओं के द्वारा मनाया जाता है Jitringky इसफे 1 अपरेल माह में रिद्य गायन करके मनाया जाता है। अब हम गोन जनजातियों के द्वाया जो मनाया जाने वाला पर्व है उसके बारे में बात करेंगे स्टार्ट करते हैं माटी तिहार से चैत्रव मां हमें बस्तर में पृत्वी पूजन किया जाता है और इसी पृत्वी पूजन को माटी तिहार या फिर बीच पुटनी कहा जाता है होता क्या है कि जो गोंजन जाती के लोग हैं ये लोग नई फसल उगाने से पहले उस पर्टीकुलर खेट की या फिर भूमी की पूजा करते हैं और इसी पर्व को माटी तिहार कहते हैं अच्छी फसल की कामना है तो माटी की पूजा की जाती है और माटी तिहार पर्व मनाया जाता है अब हम बात करेंगे मेघनाथ पर्व की तो फागुर सिर्फवाला भाग होता है उसमें पूझापाट का समान रखा जाता है और जितने भी गाउं वासी होते हैं वो क्या करते हैं इसमें चड़कर इस पूझापाट के समान को नीचे लेकर आते हैं फिर उसके बाद मेगनात इस्तंब के चारो और घूम कर उनकी पूजा करते हैं ये साल भर जो भी विश के रहते हैं मेगनात जी से जब ये विश पूरे हो जाते हैं तो ये क्या करते हैं धन्यवाद अर्पित करने के लिए मेगनात जी की पूजा करते हैं और चारो तरफ मेगनाति सम्में घूम कर पने धन्यवाद अर्पित करते हैं, मेले का बिल्कुल आयोजन किया जाता है, इस अवसर पर बहुती धूम धाम से इस पर्व को मनाया जाता है, अब हम बात करेंगे कर्मा पर्व की, कर्मा पर्व को गोंड, बिंजवार, बैगा और उराओ, इन सबी जन्जातियों के द्वारा मनाया जाता है, देखिए ये जो कर्मा पर्व है ना, इस पर्व को भादो मा में धान रोपने के बाद, और फसल कटाई के पहले मनाया जाता है, इस बीच में इस पर्व को मनाया जाता है, इस उसर पर कर्म देव की पूजा की ज जीवन होता है उनकी जो क्रिशी संस्कृती होती है और जो वो श्रम करते हैं उसके लिए कर्मदेवताव को धन्यवा दर्पित करते हैं और उनसे प्रातना करते हैं कि ऐसे ही उनका जीवन जो है वो आगे चलता रहे तो इस प्रकार से ये कर्मदेव की पूजा करते हैं इस आ मनाया जाता है लारू अर्था दुल्हा काच का मतलब होता है अनुष्ठान इस प्रकार से इस पर्व का मतलब होता है विवाह उत्सव यह जो पर्व होता है वो सुवरों के विवाह का सूचक होता है इस पर्व को 9 से 12 वर्ष के अंतरान में गोन जन जातियों के द्वारा नर होता है और इस उत्सव को नरायन देव के संबान में मनाया जाता है अब हम बात करेंगे गौरी गौरा पर्व की कार्टिक माह में दिपावली के आउसर पर गोण जन जातियों के द्वारा गौरी गौरा पर्व मनाया जाता है गौरी गौरा मतलब शीव और पार्वती की बात इनकी पूजा की जाती है इनका विवार अचाया जाता है और दूसरे दिन सुबह इन प्रतिमाओं को ग्राम भ्रमण कर विसरजित कर दिया जाता है इस दिन गोंडा दिवासी लोग भीम से इनकी प्रतिमा तयार करते हैं और जो भी पूजा करते हैं उसमें प्रसाद के जातियों के द्वारा मनाया जाता है जिसमें दोर्ला एंटामी माझ्य दंजाती के लोगों को संमेलिद किया जाता है इस प्रव में अच्छी unavसल की कामना हे ती यह अपने गोत्री देव की पूजा करते हैं और इस अवसर पर जो भी अविवाहित युवक और युवितियां होते हैं वो वैवाहिक संबंद टै करने हितु अपने लिए जीवन साथी भी चुनते हैं और इस अवसर पर रित्य का आई ओजन भी किया जाता है तो इस प्रकार से आपने क क्या क्या जाना कि करसाड़ पर जो है वह एक्च्वल में एक प्रकार का सोशल गैदरिंग कह सकते हैं अबुजमारे दन्जाती के जो लोग हैं वह आपस में मिलते हैं अपने गोत्री देव की पूजा करते हैं अच्छे पसल की कामना के लिए और जो भी युवक और युव उसके बारे में आमा खाई में आम के पकने पर इस तेवहार को मनाया जाता है किसके द्वारा पर्व धूर्वा पर्व धूर्ब ça जनजाती के लोगों के द्वारा मनाया जाता है चैत्र प्रति पदा से पूर्णीमा तक मनाया जाता है मतलब कि जो सुख लपक्ष का टाइमिंग है 15 दिन का जो डुरेशन है उस अवसर पर धुर्वा जनजाती के द्वारा धुर्वा पर्व मनाया जाता है धनकुलिया जगा तीसरा लक्षमी जगार और चौथा बाली जगार का आयोजन जो है वो तीज के उसर पर किया जाता है आठे जगार का आयोजन प्रिष्ण जन्मास्ट्रमी के उसर पर किया जाता है लक्षमी जगार का आयोजन लक्षमी पूजा के उसर पर किया जाता है और बाली जगार का आ धनकुल वादियंत्र बजाते बजाते कथा सुनाती है जो की पराणी कथाएं होती है जो धनकुल वादियंत्र है ये मटका सूपा और धनुट से बना होता है तो इस प्रकार से धनकुल या फिर हम कह सकते हैं जगार परव को मनाया जाता है बैगा जनजाती के द्वारा बीजबोने से पुर्व, बीजबोहनी, भाद्रपद में कुटकी अर्थात गुंदली के फसल काटने के बाद कोरा पर्व, और पॉष माग माह में सरसोगी फसल काटने के बाद धेर्षा पर्व मनाया जाता है, क्या-क्या मैंने बताया, देखो ये जो तीनों पर्व है, और पॉष माग के माह में सरसोगी फसल कटने के बाद धेर्षा पर्व मनाया जाता है, अब हम बात करेंगे भीमा जत्रा की, तो भीमा जत्रा का जो पर्व है, वो दोरला जंजाती के लोगों के द्वारा जेस्ट माह में मनाया जाता है, इस आफसर पर तीन साल में एक बार मतलब कि ये हर साल नहीं मनाया जाता है तीन साल में एक बार मनाया जाता है इस परव को और तीन साल में एक बार भीमा देव का विवाह धरती माता के साथ रचाया जाता है बरसर के अन्य छेत्रों में इस औसर पर वर्शारीतु की कामना के लिए कपल पेंडुम तेभार मनाया जाता है कपल पेंडुम जो तेभार है उसे केवल इस्त्रिया मनाती है जिसमें ये मेंधकों का विवाह रचाती है और इसलिए इसे मेंधका विवाह भी कहते हैं तो इस प्रकार से भीमा जत्रा पर्व मनाया जाता है अब हम बात करेंगे बाली और उसके बाद पर्व का आयूजन करते हैं वो है मादेव को समर्पित तहां हैسمal का उसके आस-स्पास हीवाद है तो लो जहना बार के बारे में किसी वी माहा तक बनाया जाता सवर्वाभ थे लेव बहुत लंबा दूरेशन लोग होते हैं वो लो परीषर में परम गनाया जाता है। जो देवता होते हूं रित्य करते हैं उग्हकों काटोई में जह कि घ्पि यहां के चेत्र की बात कर रहा हूं कि छिंदगण विकासखल के कुछ मैं बगस्ति को नाया mm है ब्लपर कि या गाँ रही होता है जो ग्राम वसी होते हैं म होते हैं वह लगे मैदान में घ्राम देवी की स्थापना करते हैं सबसे पहले यह क्या करते हैं कि जो भी ग्राम होता है उससे लगे हुए मैदान में अपने ग्राम देवी की स्थापना करते हैं सुबह सुबह यह सस्त्र पूजा करते हैं वहां पर और उसके बाद पिर यह जंगल जाते हैं आखेट के लिए बहां से वाप इनों तक कि प्रक्रिया चलती रहती है मतलब कि जो एफ़ ग्रामदेव कई पूजा करते हैं फिर आखेट में जाते यहां पर समा रोह होता है फिर आख्री में पूदगड़े में ये लोग गोबर डालते हैं दसवे दिन ग्रामवासी इसी गोबर को एक दूसरे के उपर छुड़कते हैं या फिर हम यह कह सकते हैं गोबर की होली खेलते हैं और थोड़ा सा गोबर अपने अपने खेतों में ले जाकर डाल देते हैं तो इस प्रकार से अच्छी फसल की कामना के लिए इस पर्व को मनाया जाता है जो खेत होते हैं उसमें जो मिट्टिया होती है उसमें अच्छी पैदावार हो फसल की यह जो मिट्टी हो यह उपजाओ हो इसके लिए गोबर बहुरानी का पर्व मनाया जाता है तो इस प्रकार से जन्जातियों के द्वारा मनाया जाने माला जितना भी परव है उसके बारे में हमने चर्चा कर ली है किन-किन पर्वों की बात की हमने नवाखानी, आमाखाई, माटी तिहार, मेगनाद पर्व, कर्मा पर्व, करसाड पर्व, गोंचा पर्व, धुर्वा पर्व, लारुकाश, जगार पर्व, रताउना, रसनवा, बीजमोहनी, कोरा, धेसा, दियारी, अमुस्तिहार, गौरी दिवारा बनाया जाते हैं, और इनके जो नाम है, पर्वो के नाम है, वो कहीं न कहीं, जैसे इस पर्वो को बनाया जाता है, उससे संबंधी थी इनके नाम है, दोस्तों, आज के लिए इतना ही, हमारा जो नेक्स लेक्चर होगा, उसमें हम जन जाती नृत्य के बारे में ब झाल झाल